हेलो फ्रेंड्स, आज हम बचे हुए कपड़े में से एक वॉल हैंगिंग बनाएँगे, जो देखने में तो सुंदर होगा ही और ये बनाने में भी बहुत इजी है। हर कोई आपसे पूछेगा कि ये कैसे बनाया। चलिए शुरू करते हैं इसको बनाना। यहाँ पर मैंने लिया है पेस्टिंग पेपर, बुकरम भी ले सकते हैं या विदाउट इसके भी आप इसको बना सकते हैं। सेवन इंच का स्क्वायर पीस मैंने यहाँ पर कट किया है। जैसा मैं एक डिज़ाइन बनाऊंगी ऐसे ही आपने और डिज़ाइन को बनाकर इसे आपने सेट करना है। अब देखिए यहाँ पर हम कपड़ा ले लेंगे और कपड़े पर इसे इस तरीके से सेट कर लिया है मैंने पहले आयरन से। अब यहाँ पर आपने इसे फोल्ड करना है, चारों साइड से आपने इसे फोल्ड कर लेना है। फोल्ड करने के बाद अब आपने इसे सेंटर से इस तरीके से फोल्ड करना है। ये देखिए अब यहाँ पर लगाएंगे हम पिन। अब देखिए ऐसे ही हमने सभी को रेडी कर लेना है। फोर पीसेस आपने टू कलर के बनाने हैं। ये देखिए यहाँ पर ये फोर पीस है और ऐसे ही फोर पीस ये है। अब देखिए इसे हम सिलाई कराएं करेंगे। सिलाई आपने कैसे करनी है, ये देखिए आपने इस कॉर्नर से और इस कॉर्नर तक आपने सिलाई करनी है, यानी दो साइड आपने इसे सिलना है। सभी को आपने इसी तरीके से सिलना है और धागा आपने सिर्फ एक ही कलर का लगाना है। अगर मान लो आपने दो कलर कपड़े के लिए है तो आपने कलर सिर्फ धागे का एक ही लेना है, जिससे यह देखने में सुंदर लगेगा। ये देखिए सभी को मैंने रेडी कर लिया है। पेस्टिंग पेपर लगाने से इसलिए में थोड़ा हार्डनेस आ जाता है, इसलिए मैंने इसमें ये यूज़ किया है। अब यहाँ पर इसे हम सेट करेंगे और सेट कितनी कितनी दूरी पर करेंगे ये भी मैं आपको बताऊंगी। यहाँ पर पहले पिन लगाकर मैंने इसे रेडी कर लिया है। अब यहाँ पर पिन को निकाल देंगे और आपने यहाँ पर सिलाई लगानी है। ये देखिए अब ये यहाँ पर मैंने कितना लिया है, डेढ़ इंच, डेढ़ इंच या फिर पौना दो इंच के आसपास आपका ये निशान लगेगा। ये देखिए आपने सेट करना है, जो रखेंगे उसी को ही एडजस्ट करते हुए आपने पिन लगानी है और इसे आपने सेट करना है। स्टार्टिंग वाली स्ट्रिप और आपने लास्ट वाली स्ट्रिप को थोड़ा सा ध्यान से रखना है, वो मैं आपको बताऊंगी। पहले मैं यहाँ पर इसको सिलाई कर कर इसे कंप्लीट करती हूँ। ये देखिए अब ये फर्स्ट और लास्ट को आपने इस तरीके से ऊपर नीचे रखते हुए आपने इसको सेट करना है, पिन लगाना है और इसे भी सिलाई कर कर रेडी कर लेना है। बीच में सेंटर में कोई बटन लगा सकते हैं, कोई स्टोन लगा सकते हैं या फिर कपड़े का भी फ्लावर आप बना सकते हैं। यहाँ पर हम डोरी लेंगे, डोरी आप अपने हिसाब से ले सकते हैं। इसे मैंने रेडी कर लिया है। आप कपड़े की डोरी को भी बना से भी बना सकते हैं। इसे फोल्ड करेंगे, फोल्ड करते हुए किसी भी कॉर्नर पर आप इसे सुई धागे से अटैच कर सकते हैं या फिर आप मशीन से भी आप इसे अटैच कर सकते हैं। इसे मैं सुई धागे से सिलकर इसे मैं अटैच करूंगी। तो ये फ्रेंड्स यहाँ पर वॉल हैंगिंग हमारा सुंदर सा बनकर ये रेडी हो चुका है। ये देखने में सुंदर तो लग ही रहा है और बनाने में तो इजी है ही। वीडियो पसंद आती है तो लाइक, सब्सक्राइब और शेयर ज़रूर कीजिए।